Maruti Suzuki ने लॉन्च कर दी है the all new Dzire 2024 at a introductory price of 6.79 lakh rupees और आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि क्या ये 9.69 लाख के एक्स शोरूम के साथ आने वाला है। इसका top of the line ZXi plus 5 speed manual वाला वेरिएंट क्या कुछ फीचर्स ऑफर कर रहा है इस पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट पे। Hi guys and welcome back to Auto Addicts YouTube channel और मैं आया हूँ मारुति सुजुकी अरीना मैप्स को फरीदकोट पे। इस गाड़ी को शूट करने के लिए आपको मारुति की कोई भी कार चाहिए, आप इनको कांटेक्ट करके अपनी डील क्रैक कर सकते हैं। मेरे रेफरल पे मिलेगा आपको अच्छा खासा डिस्काउंट भी। तो जल्दी स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को। करते हैं गाड़ी की चाबी से। यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से वही टिपिकल मारुति सुजुकी की
स्मार्ट की देखने को मिलने वाली है।
प्रेस करके रखोगे तो आपका टेल गेट ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह से और आपको कुछ इसी तरह से उसे बंद करना पड़ेगा। मोर देन that अगर मैं लुक्स की बात करता हूँ, यहाँ पे डिज़ायर काफ़ी ज़्यादा स्ट्राइकिंग और बोल्ड लुक्स के साथ आ रही है, मतलब बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव्ड और इनहैंस्ड डिज़ाइन स्टाइलिंग लैंग्वेज में देखने को मिल जाएगी। Swift से कंपैरेटिवली भी इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा एलिगेंट और सोफिस्टिकेटेड लगता है। Swift के साथ भी इसका मैं बहुत ज़्यादा जल्दी एक कंपैरिजन करने वाला हूँ। Talking about the headlamps of the car, यहाँ पे देख सकते हो फुल एलईडी हेडलैम्प्स मिलेंगे, जहाँ पे आपके पास 6 एलईडी बल्ब्स हैं, 4 आपके लो बीम के लिए और 2 आपके हाई बीम के लिए। यहाँ पे एलईडी डीआरएल देख सकते हो। इंडिकेटर्स अभी भी इसके हैलोजन में ही आएंगे। नीचे की तरफ फॉग लैंप्स इसके एलईडी में आ चुके हैं, ब्लैक हाउसिंग्स देख सकते हो। यहाँ पे अच्छा खासा डिज़ाइन लैंग्वेज यूज़ किया गया है इसके बम्पर को डिज़ाइन करने के लिए, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। मोर देन that यहाँ पे देख सकते हैं सुजुकी का लोगो, एक बड़ी सी chrome strip, glossy black finishing. यहाँ पे मिलता है भाई फ्रंट पार्किंग कैमरा, क्योंकि गाड़ी में मिलेगा 360 degree parking camera. Licence plate की लोकेशन देख सकते हो, कुछ इस तरह से कंप्लीट फ्रंट ग्रिल का डिज़ाइन देख सकते हो, जो कि नॉर्मल आपका मैट प्लास्टिक में ही आएगा, जो कि अच्छा लग रहा है देखने में, नो डाउट। बाकी अगर कार के स्टांस की भी बात करोगे तो कुछ इस तरह से कंप्लीट स्टांस आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। If I compare it with Hyundai Aura या फिर होंडा अमेज भी, जो अब वाली होंडा अमेज है उससे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा इस वाली पर्टिकुलर Dzire का डिज़ाइन, बट नई होंडा अमेज भी आने वाली है फोर्थ ऑफ दिसंबर को। तो ये देखेंगे कि Dzire ज़्यादा अच्छी परफॉर्म करती है या फिर नई वाली Honda Amaze. Talking about the engine of the car, जो कि थोड़ा सा डाउनग्रेड हो चुका है यहाँ पे Swift में भी और Dzire के अंदर भी, वो है इसका 1.2 लीटर्स का 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन, मतलब एक सिलेंडर इसमें कम हो चुका है। बट एक बार जल्दी से इंजन बे को हम ओपन कर लेते हैं। And the best part about this is यहाँ पे जो वेट है ना वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है इस पर्टिकुलर बॉनेट में, मतलब फील हो रहा है यार। यहाँ पे देख सकते हैं आपको इंजन इंसुलेशन भी मिलेगी। यहाँ पे मिलता है आपको 1.2 लीटर्स का naturally aspirated 3 cylinder petrol engine, single petrol engine यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको पावर मिलेगी 88 BHP की और 100 Nm का मिलेगा आपको torque.
24.49 की एवरेज क्लेम करता है ये पर्टिकुलर इंजन। अगर आप इसको मैनुअल के अंदर लेते हो, जिस जहाँ पे आपको 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स देखने को मिल जाएगा, मतलब कि ठीक है यार, सेफ्टी में भी 5 स्टार कंप्लीट सेफ कार आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, एवरेज भी मिलेगी, डिज़ायर की अच्छी लुक्स भी मिलेंगी और मारुति का ट्रस्ट और सर्विस सेंटर का कनेक्शन तो आपको साथ में मिल ही जाएगा। Talking about the side profiles of the car, यहाँ पे ज़्यादा सबसे ज़्यादा अटेंशन जाएगा आपका इसके multi spoke diamond cutting alloys के ऊपर, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं देखने में। यहाँ पे 185 65 आर फिफ्टीन प्रोफाइल रहने वाली है इन टायर्स की। मोर देन दैट आगे डिस्क ब्रेक मिलेगी, पीछे की तरफ मिलेगी ड्रम ब्रेक। डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है इन पर्टिकुलर अलॉयज़ का। 163 एम एम की आपको यहाँ पे अनलेडन ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलेगी। मोर देन दैट अगर मैं कंप्लीट साइड प्रोफाइल्स की बात करता हूँ तो वही 3995 एम एम की इसकी कंप्लीट लेंथ रहने वाली है सब 4 मीटर में, और काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है देखने में। मोर देन दैट जो बाकी डायमेंशन है गाड़ी की वो पुरानी डिज़ायर के कंपैरेटिवली बिल्कुल सेम ही रहने वाली हैं। यहाँ पे कुछ इस तरह से ए पिलर भी आपका बॉडी कलर में रहेगा। ओ आर वी एम्स का डिज़ाइन कुछ इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे भी आपको कैमरा मिलता है, यहाँ पे मिलते हैं आपको साइड टर्न इंडिकेटर्स, बड़ी सी क्रोम स्ट्रिप आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे मिलेगा आपको रिस्पॉन्स सेंसर भी। Moving on to the rear profiles of the all new Dzire, तो यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक देखने को मिलने वाला है। एक तो यहाँ से ना आपको थोड़ा सा वो स्लोपिंग रूफ लाइन वाला डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में। 37 लीटर्स की आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। Talking about the rear tail lamps, तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्ट्राइकिंग सा डिज़ाइन मिलेगा इसकी डीआरएल का, जो कि बेस मॉडल से आता है। यहाँ पे देख सकते हो सारा ग्लॉसी ब्लैक ट्रीटमेंट मिलेगा। यहाँ पे आपको बूट पे मिलती है एक बड़ी सी क्रोम स्ट्रिप जिसके साथ मिलता है थोड़ा सा ग्लॉसी ब्लैक ट्रीटमेंट, डिज़ायर की बैजिंग, सुजुकी का लोगो, और यहाँ पे आपको मिलता है रिवर्स पार्किंग कैमरा भी। कुछ इस तरह से कंप्लीट डिज़ाइन आप देख सकते हो। 4 रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं इसका हाई माउंट स्टॉप लैंप और शार्क फिन एंटीना भी। Talking about the boot space of the car, यहाँ पे आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टेलगेट ओपनिंग मिलने वाली है कुछ इस तरह से, जहाँ पे आपको मिलता है 382 लीटर्स का काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल बूट एरिया, और यार अपना सामान वामान काफ़ी ज़्यादा अच्छे से आप यहाँ पे रख सकते हो। अगर मैं बात करता हूँ इसके स्पेयर व्हील की, तो यहाँ पे आपको 165 80 आर फोर्टीन सेक्शन का टायर मिलेगा जो कि एक इंच छोटा है और अलॉय भी नहीं है। ऑब्वियसली कॉस्ट कटिंग यहाँ पे कंपनीज कर देते हैं। थोड़ा बहुत इंसुलेटिंग मटेरियल मिलेगा। मोर देन दैट आप यहाँ पे आपको सिक्सटी फोर्टीज़ का स्प्लिट फंक्शन नहीं मिलता, उसकी जगह पे ना कंपनी ने यहाँ पे कुछ मेटल के ऐसे स्टड बार्स लगा दिए हैं जो कि ऑब्वियसली सेफ्टी को बहुत ज़्यादा इन्हांस करेंगे। तभी तो यार गाड़ी ने 5 स्टार सेफ्टी रेटिंग स्कोर कर लिया है। बट यहाँ पे यार थोड़ा सा इनको कवर रखना चाहिए था, ये काफ़ी ज़्यादा वायर्स वगैरह एक्सपोज्ड हैं जो कि अच्छी बात नहीं है। ऑब्वियसली यहाँ पे अगर ये इंसुलेटिंग मटेरियल या फिर प्लास्टिक वगैरह लगाते तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता। मोर देन दैट बंद कर देते हैं गाड़ी के बूट को और जल्दी से चलते हैं गाड़ी के अंदर, देखते हैं किस तरह के फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। Moving on to the interiors, यहाँ पे आपको मिलता है एक रिक्वेस्ट सेंसर। अगर मैं डोर को ओपन करता हूँ तो कुछ इस तरह से आपको डुअल टोन में डोर पैड देखने को मिलने वाला है, जहाँ पे आपको बेज कलर मिलेगा, जहाँ पे थोड़ा सा टेक्सचर है, थोड़ा सा सैटन और ब्लैक का ट्रीटमेंट यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे स्पीकर यूनिट देख सकते हैं, बॉटल होल्डर, थोड़ी सी स्टोरेज स्पेस, थोड़ी सी स्टोरेज स्पेस यहाँ, यहाँ पे सारा फैब्रिक मिलेगा, ऑल फोर पावर विंडोज मिलेंगी, इलेक्ट्रॉनिकली फोल्डिंग आपको ओ आर वी एम्स भी देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। जल्दी से चलते हैं गाड़ी के अंदर, देखते हैं क्या कुछ फीचर्स यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं इस टॉप एंड वेरिएंट में। सबसे पहले तो यहाँ पे मैनुअल एडजस्टमेंट ही रहने वाली है इसकी हाइट की और सीट की एडजस्टमेंट्स की, फैब्रिक सीट्स ही रहने वाले हैं। बाकी जल्दी से चलते हैं कार के अंदर कुछ इस तरह से। Talking about the interiors of the all new Dzire, यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा प्लश इंटीरियर मिलने वाला है। हालांकि ये जो इंटीरियर है वो Swift से काफ़ी ज़्यादा मिलता जुलता है, मतलब जितना भी ये लेआउट है, बट यहाँ पे जो कलर थीम्स यूज़ की गई है ना वो Swift से काफ़ी ज़्यादा अप मार्केट इसको फील प्रोवाइड करके दे रही है। जैसे कि यहाँ पे सारा ब्लैक ट्रीटमेंट है, नीचे की तरफ सारा बेज है जहाँ पे थोड़ा ट्रायंगुलर पैटर्न देखने को मिलेगा, यहाँ पे सारा ब्लैक कलर है, यहाँ पे वुडन फिनिशिंग है ना जो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा इसको प्रीमियम फील प्रोवाइड करके दे रही हैं। बीच में कॉन्ट्रास्ट ऐड करता हुआ सैटन कलर, फिर नीचे सारा बेज कलर है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है इसका जो कॉम्बिनेशन है। अब यार इतनी प्रीमियम गाड़ी बना दी है मारुति ने, इतनी ज़्यादा क्लासी लगती है देखने में भी और बैठकर चलाने में भी, तो ऑब्वियसली आपकी गाड़ी एक क्लासी सा परफ्यूम तो डिज़र्व करती है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैं लेके आया हूँ आपके लिए involveyoursenses की तरफ से इन्वॉल्व जेलकेन कार्बन ब्लैक। इसकी जो फ्रेग्रेंस है वो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के ग्रूव से एक्सट्रैक्ट किए हुए सिट्रस से बनती है, जो कि हर बार आपके एड्रेनालिन को इतना ज़्यादा बूस्ट कर देगी और इतनी ज़्यादा क्लासी फ्रेग्रेंस आपके केबिन के अंदर within a fraction of seconds बना देगी, जो कि लीक प्रूफ है, बिल्कुल भी लीक नहीं होगा। आप इसको अपने कार के कप होल्डर में कुछ इस तरह से रख सकते हैं। इसका बाइंग लिंक ऊपर आई बटन में आ रहा होगा और मेरे डिस्क्रिप्शन में आ रहा होगा। COUPEN CODE पे यूज करेंगे AutoAddicts तो आपको मिलेगा फ्लैट Discount ऑफ 10%। तो जल्दी से रख देते हैं इसको इस नई गाड़ी के कप होल्डर में। New Dzire में आपको 6 एयरबैग्स एज स्टैंडर्ड मिलने वाले हैं right from the base variant. कुछ इस तरह से यहाँ पे आपको फैब्रिक सीट्स देखने को मिलेंगी जिनकी बोल्स्टरिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, ठीक ठाक है। यहाँ पे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेंगी, कुछ इस तरह से साइड बोल्स्टर्स मिलेंगे। मोर देन दैट अगर मैं बात करता हूँ इसके ग्लव बॉक्स की, काफ़ी डिसेंट साइज का यहाँ पे आपको ग्लव बॉक्स देखने को मिलेगा, जिसके अंदर कूलिंग फीचर नहीं मिलता है। यहाँ पे देख सकते हैं आपको मिलता है fully automatic climatic control system, जहाँ पे आपको अंदर डिस्प्ले वगैरह देखने को मिलता है और ये टॉगल स्विचेस मिलते हैं कुछ इस तरह से। यहाँ पे मिलेंगे कार के एसी वेंट्स, यहाँ पे मिलेगा इसका हैजार्ड लाइट का स्विच ऑन एंड ऑफ। यहाँ देखेंगे तो आपको मिलेगी 9 इंचीज की टच स्क्रीन डिस्प्ले जो कि स्मार्ट प्ले प्रो स्टूडियो के साथ आएगी, जो काफ़ी ज़्यादा क्लीन एंड क्रिस्टल डिस्प्ले के साथ आती है। इजी टू रीड है, इजी टू ऑपरेट है। यहाँ पे आपको wireless Apple CarPlay and Android Auto का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। साथ ही अगर मैं स्लॉट करता हूँ इसका रिवर्स कैमरा तो यहाँ पे आपको 360 डिग्री पार्किंग कैमरा का व्यू कुछ इस तरह से आएगा, जहाँ पे मैं इसके मोड्स वगैरह कुछ इस तरह से चेंज कर सकता हूँ, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। मोर देन दैट यहाँ पे एक बटन दिया गया है, अगर इसको प्रेस करूँगा तो यहाँ पे कुछ इस तरह से कैमरा इसका एक्टिवेट हो जाएगा। मतलब काफ़ी ज़्यादा सही है, फर्स्ट इन सेगमेंट फीचर है और किसी भी गाड़ी में इस सेगमेंट की ये फीचर नहीं आता है। Talking about the steering wheel of the car, यहाँ पे कुछ इस तरह से साटन फिनिशिंग मिलेगी। Swift जैसा ही स्टीयरिंग व्हील आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और लेदर स्टिच आएगा, cruise control, media telephonic controls और यहाँ पे कुछ और कंट्रोल्स भी देखने को मिल जाएंगे। सुजुकी का लोगो देख सकते हो और कुछ इस तरह से यहाँ पे आपको हॉर्न मिलेगा। The best part about the car is यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा क्रिस्टल क्लियर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है जो कि एनालॉग डायल्स के साथ आता है और बीच के जो एम आई डी है इसकी वो कम्प्लीटली डिजिटल आती है। मतलब I am a complete fan of analogue dials और यहाँ से कुछ इस तरह से आप इसको कंट्रोल भी कर सकते हो। फ्यूल कंजम्पशन, ड्राइविंग टाइम जैसे स्टैटिस्टिक्स देखने को मिल जाएंगे, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है ये भी। कुछ इस तरह से ओ आर वी एम का व्यू आप देख सकते हो। कुछ हद तक आपको बॉनेट भी विजिबल रहेगा, तो आपके अर्गोनॉमिक्स काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अच्छे रहने वाले हैं। 5 स्पीड मैनुअल वाला वेरिएंट मेरे पास ये अवेलेबल है। ऑटो गियर शिफ्टिंग टेक्नोलॉजी के साथ भी ये गाड़ी अवेलेबल है। यहाँ पे देख सकते हो वायरलेस चार्जर मिलेगा, यूएसबी पोर्ट देख सकते हैं, 12 वोल्ट का पावर एक्सेसरी सॉकेट देख सकते हैं। यहाँ पे मिलेंगे दो कप होल्डर्स। Dzire में अब आपको मिलती है एक स्मॉल साइज की सनरूफ भी, ऑब्वियसली सेडान में इतने साइज की सनरूफ भी मिलती है जो कि फर्स्ट इन सेगमेंट है। यहाँ पे आपको एक सिंगल बटन मिलता है कुछ इस तरह से, अगर मैं इसको प्रेस करूंगा तो वन टच ऑपरेबिलिटी के साथ में आने वाली है और अच्छा खासा ओपनिंग का एरिया आपको यहाँ पे मिलता है एक सेडान के हिसाब से। तो जिस तरह से वन टच में ही ये बंद भी हो जाएगी। सनवाइजर पे यहाँ पे आपको मिलता है एक वैनिटी मिरर और इधर वाली साइड पे मिलता है एक टिकट होल्डर। यहाँ पे आपको जो डे एंड नाइट I R V M है वो मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ ही आने वाला है और यहाँ पे जो आपकी केबिन लाइट्स है वो येलो लाइट के साथ आने वाली हैं। बाकी तो यार आप कमेंट करके बताओ कि आपको Dzire का इंटीरियर कैसा लगा। देखने में मुझे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है, देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है। अगर इसके स्टीयरिंग व्हील की एडजस्टमेंट की हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से टिल्ट एडजस्टमेंट ही देखने को मिलेगी। टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट यहाँ पे आपको अवेलेबल नहीं है। इंजन पुश स्टार्ट बटन देख सकते हो, ऑटो स्टार्ट स्टॉप का बटन देख सकते हो, हेडलैम्प लेवलर देख सकते हो जहाँ पे आपको 5 लेवल्स तक की सेटिंग मिलने वाली है। यहाँ से ओपन करेंगे बॉनेट और इसका फ्यूल लिड। अब जल्दी से चलते हैं गाड़ी के पीछे और देखते हैं किस तरह का स्पेस ऑन ऑफर आपको मिलने वाला है दी ऑल न्यू Dzire के अंदर। ओपन करते हैं गाड़ी का रियर डोर कुछ इस तरह से, तो यहाँ पे भी आपको वही डुअल टोन ट्रीटमेंट देखने को मिल जाएगा, बट यहाँ पे कोई भी आपको सॉफ्ट टच नहीं मिलने वाला। ये आपका सारा प्लास्टिक में आएगा, मतलब आगे फैब्रिक और पीछे प्लास्टिक यहाँ भी दे सकते थे। यहाँ पे आपको साटन ट्रीटमेंट भी देखने को नहीं मिलता है। नीचे की तरफ बॉटल होल्डर देख सकते हो, बट यार अंदर की जो स्पेस है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिलने वाली है। जल्दी से बैठते हैं गाड़ी के अंदर और बंद करते हैं गाड़ी के डोर को। आगे वाली जो सीट है वो मेरे ड्राइविंग पोस्चर के हिसाब से एडजस्टेड है और यहाँ पे अच्छा खासा मुझे नी रूम देखने को मिलता है। पैर में आराम से अपने आगे तक स्ट्रेच करके बैठ सकता हूँ। अंडर थाई सपोर्ट थोड़ा सा बेटर हो सकता था क्योंकि लंबे आदमी के लिए थोड़ी सी दिक्कत आने वाली है। सेंटर का भी जो हम्प है वो कुछ ज़्यादा नहीं है, तो तीन जने आराम से बैठ सकते हैं। रेयर एसी वेंट्स देख सकते हो, यहाँ पे थोड़ी स्टोरेज स्पेस फोन वगैरह रखने के लिए। यहाँ पे एक तो आपको मिलता है यूएसबी सी और एक normal USB port. More than that यहाँ पे देख सकते हो आपको मिलती है सेंटर आर्मरेस्ट दो कप होल्डर्स के साथ में। यहाँ पे मिलते हैं दो adjustable individual headrest. Centre passenger में हेडरेस्ट नहीं मिलेगा, बट सेंटर पैसेंजर को सीट बेल्ट जरूर यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। कैबिन लैंप कुछ इस तरह से यहाँ पे देखने को मिल जाएगा दोनों साइड्स पे।
यहाँ से देख सकते हैं कंप्लीट लुक Dzire का, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। सनरूफ का व्यू देख सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। अगर मैं हेडरूम की भी बात करता हूँ तो यहाँ पे I am five nine five ten उसके हिसाब से मेरे पास ठीक है, थोड़ा सा ही हेड यहाँ पे बचा है, बट ठीक है, मारुति ने इसको भी यहाँ से देख सकते हैं स्कूप किया है ताकि लंबे आदमी आराम से यहाँ पर बैठ सके। तो कैसी लगी आपको दी ऑल न्यू Dzire का इंटीरियर, मुझे कमेंट करके जरूर बताना। जल्दी से चलता है गाड़ी के बाहर। तो कैसी लगी आपको the all new Maruti Suzuki Dzire 9.69 lakh के एक्स शोरूम के साथ आने वाले ये सब फोर मीटर सेडान लेना प्रेफर करोगे या नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। Dzire के बाकी वेरिएंट्स का भी रिव्यू और कंपैरिजन काफ़ी ज़्यादा जल्दी आ रहा है मेरे चैनल पे। तब तक के लिए thank you for watching this video. मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.